सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 4 जून के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है ज्येष्ठ का, तिथि शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी की तिथि है, गुरुवार का दिन है, नक्षत्र है विशाखा, योग है शिव और करण है तैतिल। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको अपने स्वास्थ्य और फिटनेस का ध्यान देना बहुत जरूरी है। ओम विधये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निर्णय लेने में जल्दीबाजी आप न करें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको आपकी मंजिल मिल जाए ऐसी स्थिति दिखती है, उसके लिए आपको मेहनत पूरी आज करनी पड़ेगी। ओम विघ्न राजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पार्टनर से झगड़ा या वाद विवाद आपको नहीं करना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज की दिनचर्या में आपको कुछ रुपए पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं परिवार की आवश्यकता को पूरा करने के लिए, तो उसमें आपको सोचना नहीं चाहिए। ओम वाणी प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की अनदेखी आप बिल्कुल न करें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप अपने करियर को लेकर के बहुत बड़ी दुविधा में आ सकते हैं। ओम वागीशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की गुप्त बात आप हर किसी से चर्चा न करें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए आज किसी भी प्रकार की संपत्ति में निवेश करने से आपको बचना चाहिए। कोई भी इन्वेस्टमेंट आप करेंगे तो वो आपके लिए नुकसानदायी सिद्ध हो सकता है। ओम वरदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार में जो पुराने समय से अनबन चली आ रही थी आज उसे दूर करने का दिन है। ओम लंबोदराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी का दिल आप न दुखाएं। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी भी विवाद में पड़ने से बचें, चाहे वो वाद विवाद घर का हो या बाहर का हो। ओम रमाचिरताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और भाई बंधु के साथ कोई भी तरीके का कलह क्लेश, लड़ाई झगड़ा, विवाद से दूर रहें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज तैयार रहना चाहिए किसी भी बड़ी चुनौती का सामना करने के लिए। ओम मूषक वाहनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आप बचें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज कोई व्यक्ति आपको गुमराह करने का प्रयास कर सकता है, अपने विचार आप पे थोपने का प्रयास करेगा, तो आपको अपनी समझदारी दिखानी चाहिए। ओम मुनि स्तुत्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आप बचें। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके दैनिक कार्यों में कुछ अवरोध आएगा। व्यावसायिक क्षेत्र में उच्च अधिकारीगणों के साथ वाद विवाद न हो, ऐसा व्यवहार आपको आज रखना चाहिए। ओम माइने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके दिमाग में कोई बढ़िया विचार आ सकता है। करियर के लिहाज से आपके लिए बहुत शुभ होगा। ओम भक्ति प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी की निंदा करने से आप बचें। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके जीवन में कई सारे बदलाव आ सकते हैं जो आपके जीवन को लंबे समय तक प्रभावित करेंगे। ओम भक्त विघ्न विनाशनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और उत्साह में कमी ना आने दें।
तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियाँ क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ऐसे घर में रहना खतरे से खाली नहीं होता है। तो क्या है वो घर, कैसा है वो वास्तु दोष, आइए समझते हैं। घर में सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन अचानक कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जिससे घर की सुख शांति चली जाती है। घर में अनजाने भय का अनुभव होने लगता है और कोई अनहोनी घटना हो जाती है। इसका कारण भूत प्रेत और जादू टोना नहीं, खुद आपका घर होता है। घर में वास्तु दोष होने पर धन समृद्धि और मानसिक शांति ही प्रभावित नहीं होती, बल्कि वास्तु दोष के अशुभ प्रभावों के कारण जीवन पर भी संकट मंडराने लगते हैं। यदि किसी के घर में केवल एक गंभीर वास्तु दोष है तो उस घर में किसी को गंभीर चोट लग सकती है या जीवन पर संकट नहीं आता है। जीवन पर संकट का एक बड़ा कारण नैऋत्य कोण यानी दक्षिण पश्चिम दिशा का वास्तु दोष आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है, बड़ा संकट की स्थिति उत्पन्न कर सकता है। तो अगर दक्षिण पश्चिम का कोना नैऋत्य कोण अगर दोषपूर्ण होगा तो आपका जीवन जो है बहुत बुरे खतरे से भरा होगा। नैऋत्य कोण में भूमिगत पानी की टंकी, कुआं, बोरवेल या किसी भी प्रकार से फर्श नीचा हो तो गंभीर वास्तु दोष इससे बन जाता है। नैऋत्य कोण बढ़ा हुआ हो एवं घर के पश्चिमी नैऋत्य कोण में मुख्य द्वार हो तो यह दोष घर के पुरुष सदस्यों के लिए संकटकारी होता है। मुख्य द्वार दक्षिण नैऋत्य में हो तब उस घर की स्त्री के जीवन पर संकट आ जाता है। नैऋत्य कोण के अलावा ईशान कोण भी अगर दोषयुक्त होगा, अगर मान लीजिए कहीं किसी घर में दोनों दोष एक साथ हो गए, तब ऐसे स्थिति में तो बहुत भयंकर परिस्थितियां बन जाती हैं, उस परिवार के लिए बहुत संकट का दौर होता है। ईशान कोण का दोष भी संकटकारी होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार ईशान कोण कट जाए, घट जाए, गोल हो जाए, ऊंचा हो जाए, ऊंचाई के साथ यहाँ पे टॉयलेट या स्टोर या कमरे बना दिए जाएं, शेड के कारण इसको ढक दिया जाए तो यह दिशा जो है दोषपूर्ण हो जाती है। यदि किसी मकान के ईशान को ईशान कोण की दीवार अंदर की ओर दब जाए, जिसके कारण आग्नेय कोण की दीवार आगे बढ़ जाए या मकान का आग्नेय कोण नैऋत्य कोण से ऊंचा हो जाए और ईशान कोण की तुलना में नीचा हो जाए, तब ऐसे में ऐसे घर में वाद विवाद एवं आपसी संघर्ष में किसी के जीवन पर संकट के बादल मंडराते हैं। यदि मकान का उत्तर वायव्य कोण नैऋत्य कोण से ऊंचा हो और ईशान कोण की तुलना में नीचा हो जाए अथवा ढक जाए तो घर के किसी महिला सदस्य, विशेष तौर पर कन्या संतान के लिए यह अनिष्टकारी सिद्ध होता है। मकान का पश्चिमी वायव्य अगर ढका हो तो पुरुष संतान के साथ अनहोनी घटना घटती है।
मकान का मुख्य द्वार दक्षिण में हो और प्लॉट का पूर्व दिशा की हद जो है, जो बाउंड्री है, हद तक निर्माण किया गया हो, पश्चिम दिशा में खाली जगह हो और यहीं पर भूमिगत टैंक या कोई जलस्रोत हो, पूर्व आग्नेय बढ़ा हुआ हो, तो यह बहुत भयंकर अनिष्टकारी माना जाता है। इस प्रकार की बनावट वाले घर में पति पत्नी के जीवन पर संकट सदैव बना रहता है। मकान के दक्षिण नैऋत्य या पश्चिम नैऋत्य में खाली जमीन हो और घर का मुख्य द्वार उस ओर खुल रहा हो तो यह और ये भाग नीचा हो जाए, तब एक गंभीर वास्तु दोष इससे उत्पन्न होता है। इसके साथ अगर आग्नेय कोण भी दोषपूर्ण हो तब किसी शत्रु के कारण घर में अनहोनी घटना घटती है। अगर वायव्य कोण दोषपूर्ण हो तब प्रेम प्रसंग के कारण जीवन पर संकट आ जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये शास्त्रीय जानकारियां, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं, ये आप लोगों को निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।